अस्सलाम वालेकुम, welcome to cooking vision. आज मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ एक बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो moringa के बारे में। moringa यानी कि सोहांजना। इसके आपके साथ बेनिफिट शेयर करूँगी। आपको ये बताऊँगी कि आपने सोहांजना के पत्तों से उसका पाउडर यानी उसका सफ़ूफ़ किस तरह बनाना है और फिर प्लस ये कि आपने उसको यूज़ कैसे करना है, यानी कि moringa के आपको बेनिफिट्स भी शेयर करूँगी और उसके बाद उसका बनाने का तरीका भी। moringa एक बहुत फ़ायदेमंद दरख्त है। हमारे इलाकों में नॉर्मली आम पाया जाता है, कोई बहुत ज़्यादा ढूंढना नहीं आपको पड़-, पड़ता। आपके घरों के बाहर भी अक्सर आपको जगह-जगह moringa के दरख्त नज़र आएंगे, तो आप इससे फ़ायदा उठाएं। हम लोग देखते हैं कि हमारे करीब चीज़ें होती हैं लेकिन हम उससे फ़ायदा नहीं उठाते। moringa के पत्ते भी फ़ायदेमंद हैं, moringa की फली जो है वो भी बहुत फ़ायदेमंद है। फ़िलहाल मैं आपको moringa के पत्तों का फ़ायदे शेयर करूँगी। ये आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद देता है moringa के पत्तों से। इसके अलावा आपका वेट लूज़ करता है, एक्स्ट्रा फैट्स जो है वो कम करता है आपकी बॉडी में से। डायबिटीज़ के पेशेंट्स भी इसे फ्रीली यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा स्किन की प्रॉब्लम जो है लोगों को, वो भी moringa के इस्तेमाल से दूर होती हैं। आपकी फुल बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है उसे स्ट्रॉन्ग करता है। इसके अलावा आपकी हेयर ग्रोथ अच्छी हो जाती है moringa यूज़ करने से, आपकी फ़िटनेस अच्छी हो जाती है, आपकी फुल बॉडी जो है वो फिट रहती है। इसमें बहुत ज़्यादा विटामिन सी और विटामिन डी होता है जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके लिए आपने moringa के पत्ते ले लेने हैं। ये मैंने देखें तोड़ के रखे हुए हैं, इसे तकरीबन पाँच से छः घंटे हो चुके हैं इसे तोड़े हुए और ये देखें अब ये ड्राई होने शुरू हो गए हैं। नॉर्मली moringa जो है इसके पत्ते रूम टेम्परेचर पे आसानी के साथ जो है वो ड्राई हो जाते हैं। आपको इसके साथ कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इसे एक अखबार पे, कागज़ पे, किसी पे भी फैला दीजिए। और ये देखिए नेक्स्ट डे जो है, एक दिन मैंने इसे रखा है, नेक्स्ट डे जो है ये पत्ते ड्राई हो चुके हैं। moringa ड्राई करने में इसके पत्तों का कलर चेंज नहीं होता, ये सेम वैसे ही रहते हैं। अगर आप इसे धूप में सुखाएंगे हो सकता है ये चेंज हो जाए, लेकिन ये सेम ग्रीन कलर में ही रहते हैं। आप ये देखिए ये पत्ते सूख चुके हैं मेरे पास। इसके बाद मैंने नॉर्मली पत्ते जो हैं इसे इनकी टहनियों पे से इन्हें मैंने तोड़ लिया है, क्योंकि वो ड्राई हो चुके हैं इसलिए इन्हें तोड़ने में कोई प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी। आप इजीली आराम से हाथ से इसे तोड़ लीजिए क्योंकि ये सूख चुके हैं। और इसकी टहनियाँ देखिएगा कि वो इसमें नहीं आए क्योंकि वो तिनके बन चुकी हैं और तिनके जो हैं वो ज़ाहिर सी बात है अगर आप इसे यूज़ करेंगे तो वो मुंह में भी चुभेंगे जब आप इसे खाएंगे तो। तो ये देखिए मैंने इस तरह से इसके सारे पत्ते तोड़ लिए हैं और एक दफ़ा पत्ते तोड़ने के बाद उसे आप, आप चाहें।
हाथों से जो है वो मसल के इसे बारीक कर लें, लेकिन बेटर ये है आप इसे ग्राइंडर में डाल दें। ये देखिए मैंने इसे पहले हाथ से मसला और उसके बाद मैंने इसे ग्राइंडर में डाल दिया है और इसे बिल्कुल बारीक जो है वो मैंने पीस लिया है। एक से दो मिनट में ये पीस जाएंगे। देखिए अभी इस कंडीशन में आ गए हैं, बिल्कुल प्योर ग्रीन कलर में है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने इसे यूज़ कैसे करना है। इसे किसी भी जार में आप सेव कर लीजिए और इसके बाद आपने क्या करना है कि एक गिलास, हाफ़ गिलास आपने पानी लेना है और उसके अंदर तकरीबन आपने हाफ़ टेबल स्पून या वन टीस्पून जो है ये पाउडर आपने ले लेना है। आपने ये पाउडर इसमें पानी में मिक्स कर लेना है। moringa का अपना ग्रीन कलर होता है जो पानी में आ जाता है। ये देखिए ये पानी में मैंने मिक्स किया है। इसके बाद आपने क्या लेनी है, एक चीज़ आपने लेना है सेब का सिरका। वन टेबल स्पून आपने सेब का सिरका ले लेना है, वो भी आपने पानी में मिक्स कर लेना है। और इसके बाद तीसरी जो अहम चीज़ है वो है हनी यानी कि शहद, वो भी आपने वन टेबल स्पून ही लेना है और उसको आप इसी तरह पानी में मिक्स कर लीजिए। ये देखिए, और फिर आपने तीनों इंग्रेडिएंट जो है इसे मिक्स करके आपने नहार मुँह जो है वो सुबह आपने हाफ गिलास पानी पी लेना है। और फिर आप देखेंगे तकरीबन विद इन फिफ्टीन ट्वेंटी डेज़ आप अपनी बॉडी में वाज़ेह चेंजिंग फील करेंगे। आप इसे डेली मत लें, स्टार्ट में आप इसे दो से तीन दिन बाद लें तो आप देखेंगे कि आप आपकी बॉडी में चेंजेस आनी शुरू होंगी, आपकी आपको अपनी बॉडी फिट होती हुई महसूस होगी, आपकी जो है बीपी कंट्रोल में आएगा। इसके अलावा आपकी जो एक्स्ट्रा फैट्स हैं वो कम होंगे, आपकी हेयर ग्रोथ अच्छी होना शुरू हो जाएगी, आपकी स्किन अच्छी होनी शुरू हो जाएगी। इसके अलावा विटामिन सी, विटामिन डी आपकी बॉडी को मिलेगा जो आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है। इससे आपकी बोन्स स्ट्रॉन्ग होनी शुरू हो जाएंगी, आप अलहदा से एक्टिव महसूस करेंगे अपने आप को। तो आप ये इस्तेमाल कीजिए, फिर आप मुझे कमेंट्स में बताइए। ओके, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।